टीम इंडिया की हार के बाद भी सुनिल ग्रोवर को जीत का यकीन किया ये ट्विट डोंट फ़र्गेट तू क्लिक अन बेल आइकन तो गेट अल लेटेस्ट अपडेट्स ICC वर्ल्ड कप 2019 में टीम इंडिया का लक्ष एक कदम से खतम हो गया सेमी फाइनल मुकाबले में भारती टीम को न्यूजिलेंड से 18 रनों से मिली हार के बाद क्रिकेटर्स के साथ फैन्स भी बेहत निराश हुए लेकिन कई ऐसे फैन्स भी है जिन्हें इस बात का यकीन ही नहीं हो रहा हो कि टीम इंडिया वर्ल्ड कप नहीं जीत सकी इन में से एक है सुनिल ग्रॉवर सुनिल ग्रॉवर की टीम इंडिया की हार का अब तक यकीन नहीं हो रहा बुद्वार को मैच खतम होने के बाद सुनिल ग्रॉवर ने ट्विट पर लिखा थोड़ा कम लेकिन मुझे अभी भी इंडिया के जीतने के चांसिस लग रहे हैं नए रूल के हिसाब से कुछ तो होगा कि फाइनल में बारिश वारिश हो जाए डुकवर्थ और लुईस बोले कि इंडिया का एवरेज अभी तक का बेस्ट है कुछ मतलब ऐसा सुनिल ग्रोवर के इस ट्विट के बाद उन्हें कई यूजस ने सांतवना देते हुए जवाब दिया कि सर ऐसा नहीं हो सकता होता तो क्या बात थी आप इस बात पर यकीन कर ले कि हम हार गए हैं बता दे कि टीम इंडिया को सेमी फाइनल में मिली हार के बाद बॉलिवूट के कई सितारों ने ट्विट करते हुए टीम इंडिया के शांदार प्रदर्शन की तारिफ की अनुपम खेयर अमिताब बच्चन समित कई सितारों ने टीम इंडिया के सपोर्ट में ट्विट किये हैं